नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? Beautiful सक्सेस स्टोरी लेकर के आई हूँ। Five into five five technique की सक्सेस स्टोरी है। ये टेक्निक सब लोग अब तक मुझे लगता है जान चुके होंगे ना। Five into five five manifestation की सक्सेस स्टोरी आई है। तो नाम शेयर नहीं किया हुआ तो मुझे पता नहीं है कि ये अपना नाम देना चाहते हैं कि नहीं देना चाहते, लेकिन ये सक्सेस स्टोरी जो है वो रिलेशनशिप की है। ठीक है, चलिए देखते हैं कि क्या लिखा है इन्होंने। इन्होंने लिखा है, मैंने बहुत पहले आपका वीडियो देखा था five into five five technique का और उसी को मैंने किया और आज अपनी सक्सेस स्टोरी आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। मेरी सक्सेस स्टोरी मेरे रिलेशनशिप से जुड़ी हुई है। हम दोनों का ब्रेकअप हो गया था और हम दोनों की बहुत ज़्यादा ख़राब वाली फ़ाइट हो गई थी। हम दोनों ने एक दूसरे से बात करनी बिल्कुल बंद कर दी थी और हम दोनों के बीच में इतनी ज़्यादा नफ़रत आ गई थी कि अब एक दूसरे को देखने का भी मन नहीं करता था। लेकिन मैं अपने पार्टनर से बहुत प्यार करती थी और उन्होंने भी जब तक रिश्ते में हम दोनों रहे एक दूसरे से बहुत प्यार किया है। लेकिन चीज़ें इतनी ज़्यादा अजीब सी होनी शुरू हुई कि लड़ाइयों ने कब गंदी वाली लड़ाइयों का रूप ले लिया हमें पता ही नहीं चला और हम दोनों का रिश्ता एक दिन लड़ाई करते करते ही ख़त्म हो गया। और फिर आपका वीडियो देखा मैंने और उसमें मैंने देखा five into five five technique जिसमें फिफ्टी फाइव टाइम्स लिखना होता है एक ही एफर्मेशन को। मैंने बस वही वीडियो देखते ही इस चीज़ को ऐसे करना शुरू किया कि मैं अपने पार्टनर से एक बार बात करना चाहती हूँ और इसको मैं रीस्टार्ट करना चाहती हूँ। तो मैंने उसी के लिए लिखा कि मेरा और मेरे पार्टनर का रिश्ता फिर से पहले से भी ज़्यादा अच्छा शुरू हो गया है और हम दोनों आपस में खुल करके एक दूसरे से बात करते हैं। बस मैंने यही अफर्मेशन डाली और 55 टाइम्स लिखा। इसके बाद में क्योंकि हम दोनों का ब्रेकअप हो ही चुका था और बहुत टाइम निकल गया था तो मेरे माइंड में बहुत ज़्यादा चलते भी नहीं था मेरे पार्टनर का कोई थॉट। जैसे कि आप हमेशा ही बोलते हो कि उसको करके यूनिवर्स को दे देना चाहिए, वो चीज़ अपने आप ही मेरे साथ हो गई थी। मैंने अपने घर पर और चीज़ों पर काम करना शुरू कर दिया था। मेरी जॉब में भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें चल रही थी जो कभी नेगेटिव और पॉजिटिव थी, तो मेरा माइंड वहाँ पर भी बहुत डाइवर्ट होता था। मेरे दिमाग से निकल गया कि मैंने कोई टेक्निक की है और मैं अपने पार्टनर को मैनिफेस्ट भी कर रही हूँ। वो उस टाइम बस एक जुनून सा सवार हुआ था आपका वीडियो देख करके और मैंने बस तभी किया। उसके बाद भी मैंने आपके बहुत सारे वीडियोस देखे, लेकिन अपने वाले थॉट को मैं क्रिएट ही नहीं कर पा रही थी जो मैंने five into five five technique में किया था। और उसके बाद में होता क्या है, मेरे पार्टनर का ही मुझे कॉल आता है और वो बोलते हैं कि इतना प्यारा रिश्ता इतने गंदे तरीके से टूटा, ये सही नहीं है। उन्होंने एक फ़िल्म की लाइन भी लिख करके भेजी थी कि जब रिश्ता ख़त्म करना हो तो उसे अच्छे मोड़ पर ला करके छोड़ देना चाहिए। बस यहीं से ही मेरा मैनिफेस्टेशन कंप्लीट हुआ। मेरे पार्टनर और मैंने एक दूसरे से बात करके जो भी चीज़ें थी उनको ठीक किया और हम दोनों का रिश्ता फिर से स्टार्ट हुआ और वो सचमुच में बहुत अच्छा हुआ। हम दोनों ने एक दूसरे को समझा, जहाँ जहाँ प्रॉब्लम्स थीं, जहाँ हम दोनों ने एक दूसरे को गलत चीज़ें बोल दी थीं, उसके लिए एक दूसरे से दिल से माफ़ी मांगी और अब हम अपना रिश्ता दोबारा स्टार्ट कर चुके हैं। Thank you thank you thank you. मैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन को बहुत ज़्यादा मानने लगी हूँ और आपके सिखाने के तरीके की मैं बहुत ज़्यादा तारीफ़ करती हूँ। Thank you thank you thank you thank you thank you. Congratulations. Five into five five manifestation technique आपके सबकॉन्शियस माइंड को प्रोग्राम करने के लिए बहुत अच्छी टेक्निक है और इस टेक्निक करने के बाद अगर आपका आराम से इजी वे में let go हो जाता है, इनफैक्ट कोई भी टेक्निक कनेक्ट करने के बाद में अगर आपका आराम से let go हो जाता है तो आप समझ लीजिए कि आपका मैनिफेस्टेशन बहुत आराम से होने वाला है। इनका रिलेशनशिप बहुत ही गंदे तरीके से टूट गया था, पूरा रिश्ता ख़राब हो गया था, एक दूसरे को गंदी गंदी बातें बोल करके दोनों पार्टनर्स एक दूसरे से अलग हो गए थे, लेकिन किसी एक ने उसको बनाने की सोची। मुझे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं और बहुत सारे लोग ये मुझसे कॉल पे भी पूछते हैं कि अगर कोई एक बनाना चाहे तो क्या वो बना सकता है? यस, वो बना सकता है। कोशिश पहली बार हमेशा एक से ही होती है, हाथ तो दोनों का बाद में आता है, पहले एक ही बंदा हाथ बढ़ाता है ना। तो आप अगर एक हैं और आपको ऐसा लगता है कि आपको अपने रिश्ते के ऊपर थोड़ा काम करना है तो आप ऐसा कर सकते हैं। Five into five five technique इन्होंने पूरी की, उसके बाद इनके माइंड से वो चीज़ अपने आप निकल गई, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती हैं ना उसके अलावा भी जो हमारी लाइफ में चल रही होती हैं। इनके लिए ये सबसे प्लस पॉइंट रहा कि उसके पहले एक टाइम निकल चुका था ब्रेकअप को लेकर के और जो रिश्ता था वो ख़राब तरीके से टूटा था, तो वो कुल मिला करके इनके लिए सब कुछ पॉजिटिव ही गया, क्योंकि तब ज़्यादा थॉट्स नहीं चल रहे थे पार्टनर को लेकर के, तब ये ज़्यादा चीज़ें नहीं क्रिएट कर रहे थे अपने पार्टनर को लेके, वो आराम से ईजी वे में let go हो गया। और जैसे ही वो let go होता है तो पार्टनर खुद आते हैं सामने से और वो खुद बोलते हैं कि हाँ, जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी या जो भी हम दोनों ने एक दूसरे को गलत चीज़ें बोली हैं उसको क्लियर करते हैं और कोशिश करते हैं कि खूबसूरत मोड़ पर ला करके अगर उसको छोड़ने की ज़रूरत पड़ती है तो छोड़ते हैं। इन्होंने छोड़ा नहीं, इन्होंने वापस जोड़ा। कंग्रेचुलेशंस, बहुत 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 मुबारक हो आप दोनों का नया और खूबसूरत रिश्ता। रिश्ते में कभी भी अपशब्द, कड़वे शब्द, रिश्ते में क्या कभी भी किसी को भी अपशब्द, कड़वे शब्द, बुरे शब्द, अब्यूजिव शब्द नहीं बोलने चाहिए। इससे दूसरे को कुछ बुरा हो या ना हो, हमारी ज़ुबान पहले ज़रूर ख़राब हो जाती है, अपने दिल को पहले ज़्यादा बुरा लगता है अगर हम किसी और को अपशब्द बोलते हैं तो। सो इस चीज़ का ख्याल रखिए और ये सिर्फ रिश्तों के लिए ही नहीं है, ये हर चीज़ के लिए, हर जगह के लिए हमारे शब्द बहुत मायने रखते हैं। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। I love you all, tata.